कोई राजी कितनी तेजी से विकास कर सकता है यह वर्तमान भारत के उत्तर प्रदेश को देखकर समझा जा सकता है नोयडा, कानपूर, लखनौ, अयोध्या वरानसी में हो रहे तेवर विकास ही नहीं अतिश जिग्र अब इस राजी को एक और मेट्रो पॉलिटन सिटी की सौगात मिल रही है जहां पर अब मेट्रो भी दोड़ेगी नमस्कार मित्रों, इंडियन SRJ पर आप सभी का स्वागत है भारत वर्ष में संचालित विकास पर योजनाओ तथा धार्मे की स्थलों पर हो रहे विकास कारियों की महत्तपूर्ण जानकारी प्रदान करने के क्रम में आज हम आपको बताएंगे कि कैसे गोरखपूर बनेगी मेट्रो पॉलिटन सिटी तथा गोरखपूर मेट्रो प्रजेक्ट की संपूर्ण जानकारी एवं वर्तमान परिस्थिती तो मित्रों संपूर्ण जानकारी पाने के लिए वीडियो को अंततक अवश्य देखें मित्रों वीडियो में आगे दी जानकारी यदी आपको पसंद आये तो वीडियो को लाइक वशेयर अवश्य करें तथा चैनल पर नए हो तो चैनल को सस्क्राइब करके हमारे मनोबल में व्रिधी करें चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं उत्तर प्रदेश सरकार ने मुख्यमंत्री योगी आदितिनाथ के ग्रह जनपद गोरखपूर को भी महानगर घोशित कर दिया है बीते शनीवार को इसकी अधिस उचना जारी कर दी गई है महानगर बनने के साथ ही अब यहाँ पर मेट्रो के संचालन का रास्ता भी साफ हो गया है जानकारी के लिए बता दें कि सरकार ने गोरखपूर नगर निगम के अतिरिक्त तीन नगर पंचायत वो आठ विकास खंडो को भी समलीद कर इसे महानगर ख्षेतर घोशित किया है और यह इसलिए हुआ है क्योंकि प्रदेश सरकार गोरखपूर में मेट्रो चलाना चाहती है परन्तु कम जनसंख्या होने के कारण से यह नगर उस सीमा में नहीं आपा रहा था इसके लिए नगर को मेट्रो पॉलिटन सिटी अर्थात महानगर होना अवश्यक है और इसका बड़ा कारण है कि इसके बिना केंद्र सरकार से मेट्रो पॉलिट के लिए अंचिदान भी नहीं मिल पाता इसलिए प्रदेश सरकार ने गोरखपूर नगर को महानगर घोशित कर दिया है तथा नगर विकास विभाग ने शनीवार को इसकी अधिसुचना जारी कर दी है बता दें कि अपर मुख्य सचिव नगर विकास की ओर से जारी आदेश के अनुसार गोरखपूर महानगर ख्षेतर में अब गोरखपूर नगर निगम, नगर पंचायत पिपराईच, नगर पंचायत पीपी गंज, नगर पंचायत मुंडेरा बजार की अतरिक्त, चरगावा, खोराबार, पिपराईच, सरदार नगर, पिपरॉली, जंगल कोडिया, कैम्पियर गंज, वह भटहट विकास खंड के सं गोरखपूर अब महानगर यानि मेट्रोपॉलिटन सिटी बन चुका है, यह भी बता दें कि गोरखपूर को महानगर बनाने की प्रक्रिया बहुत पहले ही आरम हो गई थी, इसकी नीव गोरखपूर विकास प्रधिकर्ण अर्थाथ जीडिये की सीमा विस्तार के साथ ही प प्राइच एवं पीपी गंज तक हो गया है, गीडा क्षेतर में सम्मिलित सहजनवा भी अब नगर का ही भाग होगा, बता दिंकी योगी आदितिनात के मुख्यमंत्री बनने के पश्चात से ही गोरखपूर का विकास तेजी से हो रहा है, मुख्यमंत्री बनने के पश्चा जब उन्होंने जीरिय सभागार में अपनी पहली बैठक की थी, उसी समय महानगर क्षेतर की रूपरेखा के बारे में चर्चा हुई थी, उसके पस्चात चर्ण बद तरीके से कारी हुआ, योजना पर काम करते हुए चारों और सड़कों का जाल पहले ही बिच चुका है, नगर के चारों और, रिंग रोड के अंतिम चर्ण का कारी भी शीगर ही पूरा हो जाएगा, रिंग रोड की कारीयोजना बनाने के साथ ही, इसके आसपस आने वाले गाउं के विकास की रूप रेखा भी तयार कर ली गई है, यह भी बता दें कि जीडिय की सीमा में, पहले जहां महा नगर के अतरिक्त सों गाउं से भी कम समिली थे, वहीं सीमा विस्तार के पस्षात 319 गाउं जीडिये का भाग हैं, तथा जीडिये ने नया गोरकपूर बसाने की प्रक्रिया पहले ही आरंब कर दी हैं, कालेसर से जंगल कोडिया, जंगल कोडिया से यही नहीं, प्रदेश सरकार गोरकपूर में लाइट मेटरो ट्रांजिट परियोजना के अंतरगत, तीन कोच वाले लाइट मेटरो चलाना चाहती हैं, परन्तु कम जनसंख्या के कारण यह महतोकांची परियोजना इस्थिर थी, किन्तु अब प्रदेश कैबिनेट से मेट जंडी मिलने के पश्चात, गोरकपूर में मेटरो का मार्ग प्रशस्त हो गया है, तथा नगर की सीमा तो बढ़े गी ही, साथ ही विकास की गती और तीवर होगी, बता दिंकी फिलहाल, मुख्यमंतरी योगी यादितिनात की पहल पर, गोरकपूर नगर में लाइट रेल ट आरम हो जाएगा, तथा वर्च 2024 तक निर्माल कारे पूर्ण कराने का लक्ष निर्धारित हैं, गोरकपूर मेट्रो के अधिक जानकारी के लिए बता दें कि डिपी आर के नुसार गोरकपूर मेट्रो में दो कॉरिडोर होंगे, दोनों कॉरिडोर पर कुल मिला करके 27 स्टे कॉरिडोर के अधिक जानकारी के लिए बता दें कि पहला कॉरिडोर श्यामनगर से लेकर मदन मोहनमालवी प्रदोगी की विश्विद्याले तक 15 दश्मलो 14 किलो मीटर लंबा होगा, इसमें 14 स्टेशन बनाए जाएंगे, अनुमान है कि वर्च 2024 में एक दश्मलो 55 लाख ल प्रति दिन यात्रा कर सकेंगे, इसके अत्रिक्त गोरकपूर मेट्रो का दूसरा कॉरिडोर बियारडी मेडिकल कॉलेक से नौसल के बीच में बनेगा, जो 12.70 किलो मीटर लंबा होगा, इसमें 13 स्टेशन प्रस्तावित हैं, अनुमान है कि वर्च 2024 तक 1.24 लाख लोग इसम में 2,19,000 लोग प्रति दिन यात्रा कर सकेंगे, यदि आप मेट्रो और लाइट मेट्रो में थोड़ा कन्फ्यूज हैं, तो हम आपको बता दें कि लाइट मेट्रो में 3 या 4 कोच ही होते हैं, एक कोच में 100 यात्री सफर करते हैं, इसकी स्टेशन भी छोटे होते हैं, कम जन लाइट मेट्रो लाइन के ट्रैक के किनारे फेंसिंग लगाई जाती हैं, भिल भाड़ वाले क्षेत्रों में उपरी रूट तयार किया जाता है, बता दिंगी गोरकपुर मेट्रो ट्रेन की लंबाई के एक तिहाई भाग में ही प्लेट्फॉर्म पर शेड लगेगा, इसम के समया वधी में नियम तोड़ने पर आम मेट्रो से अधिक अर्थ डंड लगाने की बाते भी सामने आई हैं, इन सब की अतरिक्त एक और नवीन जानकारी के लिए आपको बता दें कि केंद्र सरकार की ओर से बिहार को एक और एक्सप्रेस्वे का प्रस्ताव भेजा गया है इस प्रस्ताव में गोरकपूर से सिली गुडी तक एक्सप्रेस्वे का निर्माना कराया जाना हैं, केंद्र सरकार की ओर से प्रस्तावित एक्सप्रेस्वे उत्तर प्रदेश की गोरकपूर से आरम होकर बिहार के गोपाल गंज, सीवान, छपरा, मजफरपूर, सीता मढ़ एक्सप्रेसवे का निर्माण हो चुका है इसमें सबसे अधिक उत्तर प्रदेश में 930 किलोमेटर एक्सप्रेसवे हैं तथा यूपी में अभी लगभग 1000 किलोमेटर और एक्सप्रेसवे के निर्माण पर कारी जारी है जो गंगा एक्सप्रेसवे के शीला न्यास अर्थात अगले महां दिसंबर में होने से और भी बढ़ जाएगी तथा जीवर एयरपोर्ट, डिफेंस कोरिडोर, नोयडा फिल्म सिटी यादी प्रोजेक्ट पर भी तीवर गती से कारे आगे बढ़ रहा है जो अतिश इगर उत्तर प्रदेश को भारत में सबसे अग्रणी हो तो वह भी बताएं इसकी अत्रित यदि आपने दर्शक हैं अथो अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब पर हमें कृतग्य अवश्य करें फिर मिलेंगे हम नई वीडियो में नई जानकारी के साथ तब तक के लिए जैहिंद हर हर म हादियो